यदि आप चाहते हैं कि पल भर में किसी भी स्त्री के दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर दे, उसको अपने प्यार में दीवानी बना दे सिर्फ एक लाल धागा से, तो आज का वीडियो जरूर देखिएगा। सिर्फ एक लाल धागा से। सबसे बड़ी बात यह है इसमें कि इसमें किसी भी प्रकार की एक्स्ट्रा सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ लाल धागा यानी कि मौली आपको लेना है और इसी का ज़बरदस्त चमत्कार होगा। वो स्त्री दौड़ती हुई आपके पास आएगी, आपको बोलेगी कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, आपके बिना नहीं रह पाएगी, ठीक है ना। देखिए, जब आप किसी स्त्री से प्यार करते हैं लेकिन वह स्त्री आपसे प्यार नहीं करती है, लेकिन आप चाहते हैं कि वह स्त्री भी आपसे प्यार करे, बहुत बहुत प्यार करे और आपको जीवन में कभी भी छोड़कर नहीं जाए, आपसे ही शादी करे, तो सिर्फ आप लाल यानी कि यहाँ पे मौली लेकर के आप सिर्फ एक बार ये टोटका कर दीजिए, आपका प्यार आपको ज़रूर मिलेगा। वह स्त्री खुद दौड़ती हुई आपके पास आएगी, आपके प्यार में दीवानी होकर आपके पीछे पीछे घूमना शुरू कर देगी, आपके बिना तो एक मिनट भी नहीं रह पाएगी। कैसे कर देना है यह चमत्कारी वशीकरण टोटका कि वो स्त्री भागती हुई अपना सब कुछ छोड़कर आपके पास आ जाएगी और जीवन भर के लिए आपसे प्यार करती रहेगी और आपको छोड़कर कभी भी नहीं जाएगी और हमेशा आपसे प्यार से ही बात करेगी, कभी भी लड़ाई झगड़ा नहीं करेगी। मान लीजिए कि आपका कोई पति पत्नी है, उसमें झगड़ा चल रहा है, पति पत्नी के बीच में, प्रेमी प्रेमिका के बीच में झगड़ा चल रहा है, या किसी के सास ससुर को वश में करना है, या किसी भी लड़की को मन चाहे लड़की को अपने वश में करना चाहते हैं, उसको अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, तो सिर्फ एक लाल धागा यानी कि मौली ले लीजिए और चुपचाप ये वशीकरण टोटका कर दीजिए। आसान है, सिर्फ दो मिनट का काम है और जीवन भर के लिए वो स्त्री आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, उसके दिलो दिमाग में आपके लिए प्यार भर जाएगा और वो हमेशा हमेशा आपसे प्यार करती रहेगी, एकदम बेचैन हो जाएगी आपके लिए। कैसे करना है आइए बतलाते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। आइए बतलाते हैं। देखिएगा, जिस भी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं सिर्फ उसका नाम ही आपको मालूम रहना चाहिए, ठीक है ना। सिर्फ नाम ही, उसमें ज़्यादा कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ नाम और एक लाल धागा आपको ले लेना है, ठीक है ना, यानी कि लाल मौली आपको ले लेना है। इसको करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। अपने दाहिने हाथ के बीता से एक बीता आपको लाल मौली तोड़ लेना है, ठीक है ना। एक बीता आपको तोड़ लेना है लाल मौली, ठीक है ना। एक बीता, जैसे ही एक बीता, ज़्यादा नहीं, ना ज़्यादा ना कम, एक बीता आपको लाल मौली आपको तोड़ लेना है अपने बीता से। और जैसे ही तोड़ लीजिएगा, इसको करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। जिस भी स्त्री को अपने वश में करना चाहते हैं उस स्त्री का नाम लेकर इस धागे में सात बार गांठ लगा देंगे। उस स्त्री का नाम लेंगे, सात बार गांठ लगाएंगे, एक बार नाम लेंगे, एक बार गांठ लगा देंगे, फिर दोबारा नाम लेंगे, फिर दोबारा गांठ लगाएंगे, ठीक है ना। इस प्रकार से आपको सात बार गांठ लगाना है, इस पे सात बार नाम लेकर के, ठीक है ना। जैसे ही सात बार गांठ लगा दीजिएगा, आपको करना क्या होगा ध्यान से देखिएगा। इस लाल मौली के धागे को अपने घर के मेन दरवाजे पे कील ठोक करके आपको बांध देना है और इस प्रकार से लगातार आपको सात दिन करना है। शुक्रवार से स्टार्ट कीजिए, अगले शुक्रवार तक कीजिए। मेरा दावा है कि आपका प्यार दौड़ती हुई आपके पास में आएगी, रूठा हुआ भी प्यार आपके पास दौड़ती हुई आएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। और कोई भी स्त्री हो, मन चाहे स्त्री, वो भी आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल घंटी को दबा दीजिए ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।